नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor, PSMPG college, geography department, Kannauj, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल LearnGeography में। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने बात की महासागरीय निक्षेपों की, यानी ओसेनिक डिपॉजिट की, जिसमें हमने देखा कि महासागरीय निक्षेप क्या होते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं, जिसमें हमने देखा स्थलजात निक्षेप और गहन सागरीय निक्षेप। गहन सागरीय निक्षेपों को हमने जैविक और अजैविक करके बांटा, तो इस प्रकार हमने उनके महत्व की भी बात की थी। इसके बाद हम आज देखते हैं एक नए टॉपिक को, जिसका नाम है CORAL REEF या एटॉल। ठीक है दोस्तों, तो इसमें इससे संबंधित जो वीडियो आपका पीडीएफ होगा इंग्लिश और हिंदी में मैं यू, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड करके आराम से उसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, CORAL REEF और एटॉल। सबसे पहले देखते हैं कि ये होती क्या है। तो प्रवाल भित्ति यानी CORAL REEF एक प्रकार का समु-, एक प्रकार की समुद्री स्थलाकृति है। ठीक है दोस्तों, जो चूना प्रधान जीवों के स्तरीकरण से विकसित होती है। यहाँ चूना प्रधान जीवों के स्तरीकरण का आशय है कि जो चूना प्रधान जीव हैं, जब ये मरते हैं तो इनका स्तरीकरण होता जाता है, यानी कि पहले जो जीव मरे वो एक स्तर पे जमा हो गए, दूसरे जब मरे तो दूसरे स्तर पर जमा हो गए, तीसरे मरे तो तीसरे स्तर पर जमा हो गए। इस प्रकार लेयर बाय लेयर बनती चली जाती हैं। तो इसीलिए कहा गया है चू-, चूना प्रधान जीवों के स्तरीकरण से यानी स्ट्रेटिफिकेशन से विकसित होती है। ठीक है, जो प्रवाल जंतु होते हैं उन्हें हम जुक्सांथलाई, जुक्सांथुलाई या एल्गी या जुक्सांथुलाई एल्गी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अ, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं प्रवाल जीवों की ये कुछ इसी प्रकार आपकी प्रवाल भित्तियाँ होती हैं, जो रंग बिरंगी होती हैं, विभिन्न आकार और प्रकार की भी होती हैं, उसे भी हम आगे देखेंगे। अभी आगे देखते हैं, इनका विकास उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में महाद्वीपों के पूर्वी किनारों पर बांध की भांति होता है। ठीक है, उष्णकटिबंध आपको पता है कि जो भूमध्य रेखा से साढ़े तेईस डिग्री उत्तर यानी कर्क रेखा और मकर रेखा के जो मध्य का क्षेत्र होता है, ये आपका उष्णकटिबंध कहलाता है। ठीक है, और ये महाद्वीपों के पूर्वी किनारों पर विकसित होती है। मान लीजिए कोई महाद्वीप है तो पूर्वी किनारों पर ये विकसित होती हैं, बांध की भांति विकसित होती हैं। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं हम।
यह एक कटकनुमा कटकनुमा आकृति है और निम्न ज्वार के समय ऐसे कटकीय स्थलाकृतियों के शीर्ष दृष्टिगत होते हैं। प्रवाल भित्ति और स्थल के बीच समुद्री जल पाया जाता है, जो निम्न ज्वार के समय लैगून के रूप में दृष्टिगत होता है। ठीक है दोस्तों, लैगून एक प्रकार की झील होती है, तो निम्न ज्वार के समय ये दिखाई देता है। प्रवाल भित्ति यानी CORAL REEF का विकास 30 डिग्री उत्तर से 30 डिग्री दक्षिण अक्षांशों के मध्य, यानी कि आप कह सकते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में होता है। लेकिन कुछ प्रवाल भित्तियाँ मध्य एवं उच्च अक्षांशों के क्षेत्र में भी पाए जाते हैं। इसका प्रमुख कारण जलवायु परिवर्तन और प्लेट टेक्टोनिक यानी कि प्लेटों का खिसकना है। अगर आपसे कोई पूछे कि मध्य और उच्च अक्षांशों में प्रवाल भित्तियाँ क्यों पाई जाती हैं, तो किस कारण? जलवायु परिवर्तन और प्लेट प्लेटों के विस्थापन के कारण, यानी प्लेटों का एक जगह से दूसरी जगह खिसकना। ठीक है दोस्तों, इसके बाद है आपका प्रवाल भित्ति के विकास के लिए आवश्यक दशाएँ कौन सी हैं, यानी कौन-कौन सी ऐसी कंडीशन है जिसके अनुसार प्रवाल भित्तियाँ पाई जा सकती हैं। देखते हैं आगे। प्रवाल भित्ति के विकास के लिए वे सभी परिस्थितियाँ आवश्यक हैं जो प्रवाल के जीवों के विकास के लिए आवश्यक हैं। प्रवाल जीव को हम क्या कहते हैं? जोक्स जुक्सांथलाई एल्गी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अब क्यों आवश्यक है? क्योंकि प्रवाली जीवों के अवशेष से ही प्रवाली स्थलाकृतियाँ विकसित होती हैं। प्रवाल जीवों के विकास के लिए निम्नलिखित परिस्थितियाँ आवश्यक होती हैं। ठीक है, यानी कि प्रवाल जीव के विकास के लिए जो परिस्थितियाँ हैं वही प्रवाल भित्ति के विकास के लिए भी आवश्यक है, क्योंकि प्रवाल जीव जब मरते हैं तो इन्हीं के स्थिरीकरण से आपकी प्रवाल भित्तियों का विकास होता है। और जो प्रवालों के जो प्रवाल जीवों के जो खोल होते हैं वो कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं, ये आपको याद रखना है। ठीक है दोस्तों, कैल्शियम कार्बोनेट कार्बोनेट के बने होते हैं। कौन? प्रवाल जीवों का जो खोल होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि चूने से बने होते हैं, और यही जब मरते हैं तो इनका स्थिरीकरण होता चला जाता है, जो एक प्रकार की स्थला स्थलाकृति बन जाती है, उसी को हम प्रवाल भित्ति कहते हैं। ठीक है दोस्तों, देख लेते हैं इसके लिए प्रवाल जीवों के विकास के लिए कौन-कौन सी परिस्थितियाँ हैं। तो सबसे पहले तापमान। तापमान जो 20 से 21 डिग्री सेल्सियस होता है ये इसके लिए आदर्श होता है, परंतु कुछ विशिष्ट परिस्थितियों में 18 से 25 सेल्सियस के मध्य भी विकसित होते हैं। ठीक है दोस्तों, आप आपको प्रवाल भित्ति के विकास के लिए जो दशाएँ हैं इनको हमेशा याद रखना है, क्योंकि क्वेश्चन आपके यहीं से एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो तापमान कितना होना चाहिए? 20 से 21 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, गहराई देख लेते हैं। प्रवाल भित्ति विकास के लिए समुद्र की आदर्श गहराई 60 से 70 मीटर या 200 से 250 फीट होनी चाहिए। ये भी आपको याद रखना है, गहराई 60 से 70 मीटर या 200 से 250 फीट होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। इसका विकास समुद्री सतह तक होता है।
जहाँ प्लैंकटन का विकास होता है या सूर्य की किरणें पहुँचती हैं। और हमने देखा था जब तापमान का लंबवत वितरण, वितरण महासागरों में देख रहे थे कि सूर्य की किरणें 200 मीटर अधिक गहराई तक ही जाती हैं, यानी कि 200 मीटर तक ही जाती हैं। इसके कारण इस प्लैंकटन की ऊपर उस उत्पत्ति होती है, जिससे समुद्री जीवों का विकास होता है, क्योंकि समुद्री जीवों का भोजन प्लैंकटन ही होता है। ठीक है दोस्तों, प्रवाली जीवों का विकास अति लवणता युक्त समुद्री जल में नहीं होता है, यानी यदि महासागरीय जल में अत्यधिक लवणता है तो वहाँ जीव नहीं विकसित हो सकते। लेकिन पूर्णतः लवणता विहीन समुद्री जल में भी इनका विकास नहीं होता है, यानी कि ना तो लवणता युक्त पूर्णतः समुद्री जल होना चाहिए और ना लवणता विहीन होना चाहिए, यानी कि इनके बीच की स्थिति होनी चाहिए। ठीक है, कैसे? सत्ताईस हजार प्रति ग्राम समुद्री जल में नमक नहीं, समुद्री जल में नहीं होता। इनका विकास जो सत्ताईस से नीचे होगा तो विकास नहीं होता। पूर्णतः लवण विहीन समुद्री जल भी इसके लिए अनुकूल नहीं है, ये पहले बात कर ली हमने। सत्ताईस से तीस ग्राम प्रति हजार ग्राम लवणता युक्त वाले समुद्री जल अनुकूल परिस्थितियाँ पाई जाती हैं, यानी लवणता कितनी होनी चाहिए? सत्ताईस से तीस ग्राम प्रति हजार लवणता होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, और जो आपका जो आपका ये चिन्ह है ये लवणता प्रतिशत लवणता को व्यक्त करता है, और इसका मतलब है एक हज़ार ग्राम जो जल है आपका उसमें लवणता की कितनी मात्रा है। ठीक है, तो एक हज़ार ग्राम जल में कितनी लवणता होनी चाहिए? सत्ताईस से तीस ग्राम होनी चाहिए, तब ये अनुकूल है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद प्रवाल का विकास वैसे छिछले सागरों में अधिक होता है। छिछला का मतलब जिसकी गहराई कम है, जहाँ पठारी नुमा आकृति हो, अर्थात सतह का ढाल मंद हो, यानी पठारी नुमा आकृतियों में इसका विकास होता है। ठीक है, आगे देखते हैं। प्रवाली जीवों के लिए अति स्वच्छ जल और मिट्टी युक्त जल हानिकारक है, यानी कि जो जल होना चाहिए वो पूर्णतः स्वच्छ नहीं होना चाहिए और ना वह मिट्टी से युक्त होना चाहिए। क्यों? क्योंकि स्वच्छता की स्थिति में लवण का अभाव हो जाएगा, और हमने देखा कि लवणता का पूर्णतः अभाव भी नहीं होना चाहिए। ठीक है, जबकि मिट्टी की उपस्थिति में प्रवालों का मुख बंद हो जाएगा और इसका विनाश हो जाएगा, यानी कि मिट्टी अगर है जल में तो प्रवालों का मुख बंद हो जाएगा, जिससे वो भोजन ग्रहण नहीं कर पाएंगे और वो मर जाएंगे, तो भी प्रवाल भित्ति का विकास नहीं होना चाहिए। अतः इसी कारण प्रवालों का विकास सतह से दूर होता है। ठीक है, यानी कि जो आपका पूर्णतः स्वच्छ जल नहीं होना चाहिए, ना मिट्टी से युक्त पूर्णतः जल होना चाहिए। जल थोड़ा स्वच्छ और थोड़ा मिट्टी युक्त होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, इसके बाद इन जीवों के विकास के लिए प्लैंकटन का विकास अनिवार्य है, क्योंकि आपको पता है कि प्लैंकटन समुद्री जीवों का प्रमुख भोजन होता है, इसलिए प्लैंकटन का विकास अनिवार्य है। प्लैंकटन वनस्पति जो प्रवाली जीवों का भोज्य पदार्थ होता है, और प्रवाल बने किससे होते हैं? तो कैल्शियम कार्बोनेट से बने होते हैं, ये आपको याद रखना है। ऊपर वर्णित परिस्थितियाँ, परिस्थितियों वाले प्रदेश में ही प्रवाली कीड़ों का विकास होता है और इन कीड़ों के विकास से प्रवाल भित्ति विकसित होती है। प्रवाली जीवों के अपशिष्ट के अलावा सूक्ष्म वनस्पतियों के अवशिष्ट भी मिश्रित होते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं कि विश्व में प्रवालों का वितरण कैसा है, यानी कि क्या सब जगह प्रवाल विकसित होते हैं या जहाँ जहाँ पर इसके लिए अनुकूल दशाएँ हैं वहाँ पर विकसित होते हैं, तो वो किन किन क्षेत्रों में अधिक हैं, ये देख लेते हैं हम। विश्व के सर्वाधिक प्रवाल हिंद प्रशांत क्षेत्र में पाए जाते हैं। हिंद प्रशांत क्षेत्र का मतलब है कि हिंद महासागर और प्रशांत महासागर में ये पाए जाते हैं। भूमध्य रेखा से 30 डिग्री उत्तर और दक्षिण तक के क्षेत्र में पाए जाते हैं। ये हमने देखा कि जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र हैं वहाँ पे जो महाद्वीप हैं उनके पूर्वी भाग में पाए जाते हैं। विश्व में पाए जाने वाले कुल प्रवाल का 30% हिस्सा दक्षिण पूर्वी एशिया क्षेत्र में पाया जाता है। दक्षिण पूर्वी एशिया क्षेत्र मतलब जहाँ पर आपके इंडोनेशिया, म्यांमार, लाओस, सिंगापुर वगैरह हैं, ये वही क्षेत्र की बात है, तो वहाँ पर 30% पाए जाते हैं। यहाँ प्रवाल दक्षिणी फिलीपींस से पूर्वी इंडोनेशिया और पश्चिमी न्यूगिनी तक पाए जाते हैं। ठीक है, यानी कि ये जो सभी देश हैं वे द्वीपीय देश हैं, और वे द्वीप किससे बने हैं? तो प्रवाल से बने हैं। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। प्रशांत महासागर में स्थित माइक्रोनेशिया, वनुवाती, वनुआतु, पापुआ न्यूगिनी में भी प्रवाल पाए जाते हैं। ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर स्थित ग्रेट बैरियर रीफ, जो दुनिया की सबसे बड़ी और प्रमुख अवरोधक प्रवाल भित्ति है। ये आपको याद रखना है कि दुनिया की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति कौन सी है, तो अवरोधक प्रवाल भित्ति कौन सी है, तो ग्रेट बैरियर रीफ है, जो ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर स्थित है। ठीक है दोस्तों, भारतीय समुद्री क्षेत्र में अगर बात करें तो मन्नार की खाड़ी, लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप प्रवालों से ही निर्मित हैं। इसको पढ़ते समय आपको एटलस हमेशा अपने पास रखना चाहिए और ये जो लोकेशन बताई जा रही हैं इन्हें आपको एटलस में देख करके हाईलाइट करते चलना है। ठीक है दोस्तों, कि जैसे मन्नार की खाड़ी कहाँ है भारत में, लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहाँ पर है, तो ये आप याद रखेंगे।
ठीक है, इसके अलावा प्रवाल लाल सागर और फारस की खाड़ी में भी पाए जाते हैं। इनकी लोकेशन भी आप देख लीजिएगा, लाल सागर और फारस की खाड़ी। ठीक है, अब हम देख लेते हैं प्रवाल भित्तियों के प्रकार यानी टाइप्स ऑफ CORAL REEF. ठीक है दोस्तों, देखते हैं भौगोलिक स्थिति यानी जियोग्राफिकल सिचुएशन और स्पष्ट, इस विशिष्टता के आधार पर प्रवाल भित्तियों को तीन भागों में बांटा गया है: तटीय प्रवाल भित्ति, अवरोधक प्रवाल भित्ति और वलयाकार प्रवाल भित्ति या एटॉल। इनके इंग्लिश वर्ड आप याद रखेंगे क्योंकि ये कभी-कभी इंग्लिश वर्ड ही आपसे दे करके पूछ लिए जाते हैं क्वेश्चन। तटीय प्रवाल भित्ति को फ्रिंजिंग रीफ कहते हैं, अवरोधक प्रवाल भित्ति को बैरियर रीफ कहते हैं और वलयाकार प्रवाल भित्ति को एटॉल भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा इस डायग्राम के माध्यम से आपको इनकी वर्ग, आपको इनका वर्गीकरण बताया गया है। जैसे प्रवाल भित्तियों के प्रकार तीन है, तटीय प्रवाल भित्ति, अवरोधक प्रवाल भित्ति और एटॉल। ठीक है, और ये किसके आधार पर है? प्रकृति, आकार और अवस्थिति के आधार पर प्रवाल भित्तियों को तीन भागों में बांटा गया है। ठीक है दोस्तों, अब हम एक एक करके देख लेते हैं कि ये क्या-क्या होती हैं। सबसे पहले है आपका तटीय प्रवाल भित्ति यानी कि कोस्टल या फ्रिंजिंग CORAL REEF. यह तट के किनारे विकसित होती है। इसकी मोटाई सामान्यतः कम होती है। इन आपको इनका इनको देखते चलना है क्योंकि इनमें जो थोड़ा-थोड़ा अंतर आएगा तो इनका आकार, इनका टाइप्स बदल जाएगा। तो ये तट के किनारे होती हैं और इनकी मोटाई कम, कम होती है। अधिकतर मोटाई 50 से 55 मीटर तक ही पाई जाती है। यहाँ लैगून छिछले होते हैं और लैगून की सामान्य गहराई 0.3 से 1.5 मीटर तक होती है। इस लैगून को वोट चैनल कहते हैं। वोट चैनल कहते हैं, ये आपको याद रखना है कि वोट चैनल किसे कहते हैं। तो तटीय प्रवाल भित्ति से निर्मित आकृति को वोट चैनल कहते हैं। ठीक है, और जिसका आगे देखते हैं, लैगून की सतह पर प्रवाली चट्टानों के टुकड़े होते हैं। इसमें क्ले एवं मिट्टी का मिश्रण होता है। जीवित प्रवाल भी इसी ढाल पर लुढ़क कर लुढ़क कर नीचे गिरते हैं और मिट्टी के मध्य मिलकर लैगून की सतह पर निक्षेपित हो जाते हैं। इसी प्रक्रिया के कारण लैगून छिछले होते हैं। ठीक है दोस्तों, आ, इस डायग्राम के माध्यम से तटीय लैगून को दिखाया गया है। ये आपका तट है, तो देख सकते हैं आप कि तट के साथ ही लगी हुई जो प्रवाल भित्ति होती है उसे तटीय प्रवाल भित्ति कहते हैं। ठीक है, ये जो ग्रीन कलर का आपका दिखाई दे रहा है यही तटीय प्रवाल भित्ति है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हम देख लेते हैं अगला है आपका अवरोधक प्रवाल भित्ति यानी बैरियर रीफ। अवरोधक भित्ति भी तट के किनारे ही विकसित होती है, किंतु ये तटीय भित्ति की तुलना में अधिक दूरी पर होती है। पहले में हमने क्या देखा कि तट से लगी हुई होती है, लेकिन जो अवरोधक प्रवाल भित्ति है वो तट से थोड़ी दूरी पर होती है। ठीक है, इसमें आप चित्र से, चित्र के माध्यम से दिखाया भी गया है।
ठीक है दोस्तों, दिखाया भी गया है। जैसे आपका ये तट है, इसके बाद कुछ सागरीय जल है आपका बीच में दिखाई दे रहा है, और इसके बाद आपकी तट प्रवाल भित्ति पाई जाती है। तो आपका ये जो तट से थोड़ा दूर विकसित होती है, ये अवरोधक प्रवाल भित्ति होती है आपकी। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। अवरोधक भित्ति की चौड़ाई भी तटीय भित्ति से अधिक होती है। सामान्यतः ये 50 से 50 मीटर से अधिक होती है और तटीय प्रवाल भित्ति 50 से 55 मीटर थी। ठीक है, और ये 50 मीटर से अधिक होती है, लेकिन 150 मीटर तक होती है, हो सकती है। ग्रेट बैरियर रीफ की अधिकतम मोटाई 180 मीटर तक होती है। इसका लैगून भी अपेक्षाकृत अधिक चौड़ा व गहरा होता है और हमने उसमें तटीय प्रवाल भित्ति में देखा था कि लैगून जो चौड़ा, कम चौड़ा और कम गहरा होता है, जबकि ये चौड़ा है और गहरा भी है। लैगून की गहराई 50 मीटर तक हो सकती है। इसकी तट की ओर और स्थल की ओर ढाल दोनों ही तीव्र होते हैं। ठीक है, अवरोधक भित्ति का सबसे अच्छा उदाहरण आपका ग्रेट बैरियर रीफ है, जो कि कहाँ पाई जाती है? ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी भाग में पाई जाती है। यहाँ पर ग्रेट बैरियर रीफ का एक डायग्राम दिखाया गया है। ये आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। ठीक है, विश्व की सबसे बड़ी अवरोधक प्रवाल भित्ति ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट के किनारे 9 डिग्री दक्षिणी अक्षांश से 22 डिग्री दक्षिण अक्षांशों के मध्य 1920 किलोमीटर की लंबाई में फैली हुई है। ये आपको याद रखना है, इसकी लोकेशन याद रखना है। ठीक है, तो कितनी है? 9 डिग्री दक्षिण से 22 डिग्री दक्षिण अक्षांश के मध्य है। लंबाई कितनी है? 1920 किलोमीटर है। इसके लैगून की औसत गहराई दो सौ चालीस, चालीस है, चालीस किलोमीटर है, 240 है यानी मीटर है। ठीक है, और इसकी चौड़ाई 11 से 128 किलोमीटर तक है। ठीक है दोस्तों, ये आपको लोकेशन इसकी याद रखना है कि यह ऑस्ट्रेलिया के प्रांत क्वींसलैंड के उत्तर पूर्वी भाग में पाई जाती है, क्योंकि जब आपसे प्रश्न बनता है तो वो पूर्वी, पूर्वी भी दे देता है। ठीक है, तो पूर्वी आपका गलत हो जाएगा, एग्जैक्ट लोकेशन है उसके उत्तर पूर्वी भाग में। ये आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का एक ये प्रांत है जिसका नाम है क्वींसलैंड। जैसे भारत में आपके 28 राज्य हैं, इसी प्रकार ऑस्ट्रेलिया में भी कुछ राज्य हैं जिसमें, जिनमें से एक है क्वींसलैंड। क्वींसलैंड के उत्तर पूर्वी भाग में पाई जाती है। ये है आपकी ग्रेट बैरियर रीफ, जिसकी लंबाई कितनी है? 1920 किलोमीटर है और स्थिति क्या है? 9 डिग्री दक्षिण अक्षांश से 22 डिग्री दक्षिण अक्षांश के मध्य विकसित है। ठीक है दोस्तों, अगला आपकी प्रवाल भित्ति है एटॉल, जिसे वलयाकार प्रवाल, प्रवाल भित्ति भी कहते हैं। इसे भी हम देख लेते हैं। एटॉल का विकास सामान्यतः ज्वालामुखी द्वीप के चारों तरफ होता है। ठीक है, यानी कि एक द्वीप है आपका जो ज्वालामुखी से बना हुआ है और इसके चारों ओर इसका विकास होता है। द्वीपों के किनारे प्रथम दो प्रकार की भित्तियां भी विकसित होती हैं, लेकिन वर्तमान समय में द्वीपों के किनारे अधिकतर एटॉल ही पाए जाते हैं।
वह वलयाकार भित्ति जो स्थायी रूप से समुद्र की सतह से ऊपर है, वे एटॉल द्वीप के नाम से जाने जाते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको पता है कि द्वीप क्या होते हैं। द्वीप एक ऐसा छोटा स्थलखंड होता है जो चारों ओर जल से घिरा होता है। तो वही बताया जा रहा है आपका कि वह वलयाकार भित्ति जो स्थायी रूप से समुद्र की सतह के ऊपर होती है, उसे हम एटॉल द्वीप के नाम से जानते हैं। ऐसे द्वीप आधारभूत चट्टान बेसाल्ट है, यानी कि जो जो आपके एटॉल होते हैं वो किन चट्टानों पर विकसित होते हैं, तो बेसाल्ट चट्टानों पर विकसित होते हैं। एटॉल भित्ति पुनः अधिक मोटी होती है। इस भित्ति में किनारे के आंतरिक व बाह्य ढाल तीव्र होते हैं। लैगून की गहराई भी अधिक होती है। ठीक है, यहाँ पर एक एटॉल का चित्र दिखाया गया है, इसमें आप देख सकते हैं कि ये द्वीप के चारों ओर पाई जा रही है। ये आपका द्वीप है, ठीक है, ये आपकी प्रवाल भित्ति है जो चारों ओर से घेरे हुए इसे, यही आपकी प्रवाल भित्ति है। ठीक है, ये घोड़े की नाल की आकृति की होती है, ये आपको याद रखना है। आपसे पूछा जा सकता है कि घोड़े के नाल की आकृति किस प्रवाल भित्ति की होती है, तो आपका आंसर होगा एटॉल की, यानी वलयाकार प्रवाल भित्ति की। घोड़े का नाल आपका कुछ इस प्रकार होता है, अगर आपने कभी देखा है तो इस प्रकार का होता है। ठीक है, जो घोड़े के पैरों में लगाया जाता है ताकि उसके पैरों में, पैरों का जो घिसावट है वो कम हो। आगे देखते हैं, इसकी वलयाकार आकृति का मूल कारण इसके खुले महासागरों में द्वीपों के किनारे विकसित होना है या जलमग्न पठार ऊपर जलमग्न पठार के ऊपर विकसित होना है। यह सर्वाधिक मोटी प्रवाल भित्ति है। ठीक है, ताहिती द्वीप, इसकी आप लोकेशन एटलस में देख लेंगे कि ताहिती द्वीप कहाँ पर है आपका। ताहिती द्वीप में इसकी मोटाई हजारों मीटर तक होती है। इनके लैगून भी सर्वाधिक गहरे होते हैं, जिसकी गहराई 240 से 420 मीटर के बीच होती है। ठीक है, इसकी तट और स्थल की ओर ढाल दोनों ही तीव्र होते हैं। दक्षिणी प्रशांत महासागर में स्थित फन फुनाफाटू द्वीप और बिकनी द्वीप इसके अच्छे उदाहरण हैं। इनकी लोकेशन भी आप देख लेंगे, फुनाफाटू द्वीप और बिकनी द्वीप को भी लोकेशन देख लेंगे, साथ ही साथ ताहिती द्वीप की भी लोकेशन देख लेंगे। ठीक है दोस्तों, अब हम देख लेते हैं एटॉल के प्रकार कितने होते हैं, यानी कि वलयाकार प्रवाल भित्तियाँ जो होती हैं वो कितने प्रकार की होती हैं। तो सबसे पहले है कि एटॉल भित्ति अपने भौगोलिक स्थिति के अनुसार तीन भागों में बांटा गया है। किस स्थिति के अनुसार? भौगोलिक स्थिति के अनुसार। सबसे पहला है आपका ट्रू प्रवाल, नाम ही है इसका ट्रू प्रवाल, जिनकी वलयाकार भित्ति के मध्य सिर्फ एक छिछला लैगून होता है, कोई द्वीप नहीं होता। ये आप याद रखेंगे कि केवल लैगून है, इसमें द्वीप नहीं है कोई मध्य में। इस लोकेशन में आप इस चित्र में देख भी सकते हैं कि इसके चा, चारों तरफ आपके प्रवाल हैं और इनके मध्य में केवल द्वीप आपका लैगून है, कोई द्वीप नहीं है आपका, ठीक है। द्वीप आपको पता है कि स्थल का छोटा भाग जो जल से घिरा होता है चारों तरफ से, वो आपका द्वीप कहलाता है। लेकिन इसमें क्या है, प्रवाल तो चारों तरफ से है लेकिन मध्य में केवल लैगून है आपका, यानी जल भरा हुआ है, ना कि द्वीप है, ठीक है। इसके बाद अगला है आपका आइसलैंड एटॉल। ऐसी वलयाकार भित्ति जिसके मध्य लैगून और द्वीप दोनों स्थित होते हैं। ये आप याद रखेंगे कि पिछले में क्या था कि केवल लैगून थी, इसमें लैगून और द्वीप दोनों होते हैं। प्रशांत महासागर में अधिकतर एटॉल इसी प्रकार के हैं, ठीक है। इस चित्र के माध्यम से आप देख भी सकते हैं आराम से, चारों तरफ आपके ये द्वीप एटॉल है, सॉरी ये आपकी एटॉल है, यानी कि वलयाकार प्रवाल भित्ति है और इसके मध्य में एक द्वीप है आपका, और द्वीप के साथ साथ ये आपकी लैगून भी है, ठीक है। यानी कि ऐसी वलयाकार भित्ति जिसके मध्य में लैगून और द्वीप दोनों पाए जाते हैं, इसे हम कहते हैं आइसलैंड आईलैंड एटॉल, और जिसके मध्य में केवल लैगून होती है उसे हम कहते हैं ट्रू एटॉल। अगला है आपका तीसरा नंबर, ऐसे एटॉल जिनके मध्य में पहले तो कोई द्वीप नहीं होता है पर बाद में समुद्री लहरों के निक्षेपण क्रिया से बन जाता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है कि पहले कोई द्वीप नहीं है लेकिन समुद्री लहरों के निक्षेपण के कारण द्वीप बाद में बन जाता है, ठीक है। उथले छोटे लैगून वाले छोटे एटॉल के चैन चेन को फरोस कहते हैं। ये आप याद रखेंगे कि फरोस क्या है आपका, तो एक प्रकार का एटॉल ही है। एटॉल के समुद्र में पाए जाने के कारण समुद्र में जलमग्न बेसाल्ट निर्मित द्वीप हैं। उदाहरण के लिए मन्नार की खाड़ी, अंडमान के पूर्वी तट पर स्थित द्वीप, ये सभी आपके एटॉल के ही उदाहरण हैं, ठीक है दोस्तों। अब हम देख लेते हैं कि प्रवाल भित्तियों का महत्व क्या होता है, कि अगर प्रवाल भित्तियाँ ना हों या हैं तो इनका क्या इम्पोर्टेंस है, इसे भी हम देख लेते हैं। विभिन्न जीव जंतु एवं वनस्पतियों का ये आश्रय स्थल होते हैं, यानी कि जो सागर के जीव होते हैं विभिन्न प्रकार के, वो इन्हीं वनस्पति और इन्हीं प्रवालों पर रहते हैं। प्रवाल भित्तियाँ पृथ्वी पर सर्वाधिक विविध और बहुमूल्य पारिस्थितिक तंत्र हैं, यानी कि ये विविधतापूर्ण पारिस्थितिक तंत्र हैं। प्रवाल को समुद्री वर्षा वन के रूप में भी जाना जाता है। ये आप याद रखेंगे कि जो आपका ओसैनिक रेन फॉरेस्ट है उस किसे कहते हैं, तो आपके प्रवाल को कहते हैं समुद्री वर्षा वन। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि समुद्री वर्षा वन किसे कहते हैं, तो ये प्रवालों को कहते हैं, प्रवाल भित्तियों को कहते हैं, ठीक है।
इसके बाद प्रवाल भित्तियाँ बहुत से जलीय जीवों के आवास स्थल भी होते हैं। प्रवाल भित्तियाँ पोषक तत्वों का चक्रण, समुद्रों के जो खाद्य श्रृंखला है तथा कार्बन तथा नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में भी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करती हैं। यानी कि जो आपका महासागरीय पारिस्थितिक तंत्र चलता है, जिसमें अजैविक और जैविक संगठकों के मध्य विभिन्न क्रिया प्रतिक्रिया होती है, वह प्रवाल भित्तियों पर ही होती है। स्वास्थ्य प्रवाल भित्तियों के धरातल ऊबड़ खाबड़ संरचना के होते हैं, जो आने वाली समुद्री तरंगों की तीव्रता को कम करते हैं। यानी कि जो आपकी सुनामियाँ आती हैं या समुद्री तरंगें आती हैं, उनकी तीव्रता को कम कर देती हैं आपकी ये प्रवाल भित्तियाँ। तो यह इनका महत्व है। ठीक है दोस्तों, प्रवाल भित्ति की उत्पत्ति से संबंधित कुछ सिद्धांत भी दिए गए हैं, जिसमें अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग मत बताया है कि किस प्रकार प्रवाल भित्तियों का विकास हुआ है। ठीक है, प्रवाल भित्तियों के विकास के संबंध संबंधित अनेक सिद्धांत प्रतिपादित किए गए हैं। इन सिद्धांतों को तीन वर्गों में रखा जा सकता है। पहला है आपका अवतलन सिद्धांत, सब्सिडेंस थ्योरी, जो डार्विन की दी हुई है। स्थिर स्थल सिद्धांत यानी कि स्टैंड स्टिल या नॉन सब्सिडेंस थ्योरी, जो मरे महोदय ने दी थी। हिम नियंत्रण सिद्धांत जो डेली महोदय ने दिया था, यानी ग्लेशियल कंट्रोल थ्योरी डेली महोदय की है। ये आप सिद्धांत याद रखेंगे क्योंकि इन सिद्धांतों से आपसे बहुत क्वेश्चन कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज तक हम आज इस वीडियो में हम बात करते हैं यहीं तक। आगे हम एक एक सिद्धांत को देखेंगे कि इन अलग-अलग सिद्धांत जो दिए गए हैं विद्वानों के द्वारा, उन्होंने इन सिद्धांतों में क्या कहा है एटोल यानी कि प्रवाल की प्रवाल भित्ति के विकास से संबंधित। ठीक है दोस्तों, तो आज हमने इस वीडियो में बात की कि प्रवाल भित्ति क्या होती है, प्रवाल भित्ति के विकास के लिए आदर्श दशाएं कौन सी होती हैं, प्रवालों का वितरण विश्व में हमने देखा कि कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं, प्रवाल भित्ति के प्रकार देखे हमने, जिसमें हमने तटीय प्रवाल भित्ति यानी फ्रिंजिंग रीफ देखा, अवरोधक प्रवाल भित्ति बैरियर रीफ और वलयाकार प्रवाल भित्ति की बात की। साथ ही साथ हमने वलयाकार प्रवाल भित्ति को भी तीन भागों में बांट करके उसका अध्ययन किया और प्रवाल भित्तियों के महत्व के बारे में भी चर्चा की। ठीक है दोस्तों, तो आज इस वीडियो में यहीं तक। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए नए टॉपिक के साथ, या कह सकते हैं कि प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांतों के अनु को लेकर के। ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, और इस वीडियो से संबंधित जो पीडीएफ है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो के दे दूंगा, वहां से आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में डाउनलोड कर सकते हैं और आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद मित्रों, जय हिंद।